किसी भी भाषा या सब्जेक्ट में अच्छी पकड़ बनाने के लिए हमें उस भाषा या सब्जेक्ट के कीवर्ड, आप इसे वोकेबलरी कह सकते हैं, में अच्छी जानकारी होना आवश्यक है। प्रत्येक सब्जेक्ट का अपना अलग अलग कीवर्ड होता है। कीवर्ड कहने का मतलब है ऐसा शब्द या वर्ड जिसमें एक किसी भी टॉपिक का पूरा इन्फॉर्मेशन शामिल हो। जैसे मेमोरी कहने से पता चलता है कि डाटा या इंफॉर्मेशन स्टोर करने का एक डिवाइस या उपकरण। इसी तरह प्रत्येक कीवर्ड अपने आप में जिस कंटेंट के लिए प्रयुक्त हुआ है उसकी पूरी इंफॉर्मेशन व्यक्त करता है। आज हम कंप्यूटर कीवर्ड्स में इंग्लिश अल्फ़ाबेट के प्रारंभिक लेटर A से बनने वाले कीवर्ड पर बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला कीवर्ड अबेकस। यह गणना करने के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला अति प्राचीन यंत्र है, जिसके द्वारा अंकों को जोड़ा व घटाया जाता है। अबेकस का आविष्कार चीन में तीन हज़ार ईसा पूर्व में हुआ था। वास्तव में अबेकस एक अति प्राचीन अर्थात विश्व का सबसे प्राचीन गणना यंत्र है, जिसका आज भी प्रयोग अर्थात वर्तमान में भी प्रयोग किया जाता है अबेकस का। इसका आविष्कार चीन के ली काई चेन ली काई चेन ने किया था। अबेकस एक आयताकार लकड़ी का ढांचा होता है, जिसमें क्षैतिज क्रम में तारों को इस तरह पिरोया जाता है और इन तारों में गोलाकार मोतीनुमा संरचना को लगाया जाता है, जिसकी सहायता से गणना का कार्य किया जाता है। अबेकस में मुख्य रूप से जोड़ना व घटाना इन दोनों प्रकार की क्रियाएँ की जाती हैं। अगला है एक्सेसरी। एक्सेसरी वास्तव में एक कंप्यूटर सिस्टम में सहायक यंत्र की तरह उपयोग किया जाता है, अर्थात एक कंप्यूटर सिस्टम में इनकी आवश्यकता पड़ने पर उपयोग लिया जा सकता है, अर्थात उपयोग करने के समय इसे कनेक्ट किया जा सकता है। इसे परमानेंट कनेक्ट करने की आवश्यकता नहीं होती है कंप्यूटर सिस्टम में। जैसे web camera, floppy disk, scanner, pen drive, ये कुछ एक्सेसरी डिवाइस हैं कंप्यूटर सिस्टम की, जिन्हें परमानेंट कंप्यूटर सिस्टम में कनेक्ट करके रखना रखने की आवश्यकता नहीं होती। इस प्रकार के डिवाइस एक्सेसरी डिवाइस कहलाते हैं। ये इन्हें सहायक यंत्र भी कहा जाता है।
अगला है एक्सेस कंट्रोल। एक्सेस कंट्रोल कहने का मतलब है किसी भी यूज़र को उस डिवाइस की एक्सेस प्रदान करना, अर्थात उस डिवाइस पर कार्य करने के लिए अनुमति देना। एक्सेस कंट्रोल जब में जब तक यूज़र को अनुमति नहीं मिलता तब तक वह कार्य नहीं कर सकता, अर्थात अनऑथराइज्ड उपयोगकर्ता को सूचना और निर्देश देने से रोकता है एक्सेस कंट्रोल। ये एक सिक्योरिटी की तरह कार्य करता है access control. Access time, access time क्या है? एक यूज़र द्वारा किसी मेमोरी में डेटा प्राप्त करने के लिए कोई निर्देश देता है। जब कोई यूज़र मेमोरी से डेटा प्राप्त करने के लिए, तब निर्देश देने तथा डेटा प्राप्त होने तक के समय के बीच को एक्सेस टाइम कहा जाता है। अर्थात एक यूज़र मेमोरी में डेटा प्राप्त करने के लिए क्या देता है? निर्देश देता है, और उस निर्देश अर्थात डेटा के प्राप्त होने तक के बीच के समय को एक्सेस टाइम कहा जाता है। एक्यूमुलेटर, एक्यूमुलेटर वास्तव में एक स्टोरेज डिवाइस की तरह कार्य करता है जो रजिस्टर से बना होता है। ये एक स्टोरेज की तरह कार्य करता है एक्यूमुलेटर। ये वास्तव में ए एल यू से प्राप्त परिणामों को स्टोर करता है। ए एल यू अर्थात अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, जो सी पी यू का एक भाग है। A L U arithmetic logical unit, arithmetic मतलब गणना का कार्य करता है, लॉजिकल मतलब तर्क करने का कार्य करता है। इन दोनों से निर्मित परिणाम को अर्थात इंफॉर्मेशन को, इंफॉर्मेशन को ये एक्यूमुलेटर में स्टोर करता है। एक्यूमुलेटर में क्या करता है? स्टोर करता है। ए एल यू से प्राप्त परिणाम को एक्यूमुलेटर में स्टोर करता है। एक्यूमुलेटर में स्टोर किया जाता है सी पी यू के द्वारा। एक्टिव सेल, एक्टिव सेल कहने का मतलब है एम एस एक्सेल में प्रयुक्त होने वाला वह सेल या खाना जिसमें यूजर मौजूदा समय में कार्य कर रहा होता है, एक्टिव सेल कहलाता है। एम एस एक्सेल में इस प्रकार के अनेक सेल होते हैं।
इस प्रकार के सेल बने होते हैं, ये देखा होगा उस सेक्शन में। जिस सेल पर हम कार्य कर रहे होते हैं two plus three equal to five, अर्थात इस सेल पर हम कार्य कर रहे हैं तो यह सेल एक्टिव सेल कहलाएगा। एक्टिव डिवाइस, एक्टिव डिवाइस जिस डिवाइस पर हम कार्य कर रहे हैं वह डिवाइस एक्टिव डिवाइस कहलाएगा। अर्थात जिस डिवाइस में विद्युत प्रवाह हो रहा है और हम जिस डिवाइस पर कार्य कर रहे हैं एक्टिव है, एक्टिव मतलब सक्रिय है, कार्य लिया जा रहा है जिस डिवाइस से, वह डिवाइस एक्टिव डिवाइस कहलाता है। एक्टिव विंडो, एक्टिव विंडो कहने का मतलब है कंप्यूटर स्क्रीन पर जो भी विंडो हमें दिख रहा है, अर्थात जिस विंडो पर हम कार्य कर रहे हैं वह विंडो ही एक्टिव विंडो कहलाता है। कंप्यूटर स्क्रीन पर, मॉनिटर पर जो भी स्क्रीन हमें प्रेजेंट समय में दिख रहा है वह ही एक्टिव विंडो कहलाता है। एडेप्टर, एडेप्टर क्या करता है? वह युक्ति जो दो या दो से अधिक उपकरणों या संसाधनों के बीच सामंजस्य बनाने के लिए प्रयुक्त की जाती है एडेप्टर कहलाती है। जैसे एक डिवाइस यहाँ, एक डिवाइस या एक से अधिक डिवाइस, मान लेते हैं ये एक इनपुट डिवाइस है, इनपुट डिवाइस है और ये एक आउटपुट डिवाइस है। इन दोनों के बीच सामंजस्य अर्थात इनपुट डिवाइस क्या करता है, इनपुट डिवाइस मनुष्य द्वारा समझने योग्य डाटा को बाइनरी डाटा में बदलता है, अर्थात जीरो या वन में डाटा में बदलता है, और आउटपुट डिवाइस बाइनरी डाटा को मनुष्य के समझने योग्य डाटा में बदलता है, मनुष्य के समझने योग्य डाटा डाटा में बदलता है। तो एडेप्टर अब क्या कार्य करेगा, एडेप-, एडेप्टर इन दोनों डिवाइसों के बीच सामंजस्य अर्थात एक दूसरे के समझने योग्य स्थिति पैदा करता है। ये आवश्यक नहीं कि एडेप्टर इनपुट और आउटपुट डाटा के बीच सामंजस्य स्थापित करे, एडेप्टर इनपुट और इनपुट डिवाइस के बीच भी सामंजस्य स्थापित कर सकता है और आउटपुट और आउटपुट डिवाइस के बीच भी सामंजस्य स्थापित कर सकता है। अर्थात दो या दो से अधिक कोई भी डिवाइस है उन दोनों के बीच सामंजस्य स्थापित करने के लिए जिस उपकरण का उपयोग किया जाएगा वह एडेप्टर कहलाता है। एडर कहने का मतलब है, एडर नाम से स्पष्ट है, एड, एड करने का कार्य, जोड़ने का कार्य करता है एडर।
एड्रेस एड्रेस कंप्यूटर की मेमोरी में उपस्थित वह पहचान चिन्ह जिसके द्वारा डेटा की स्थिति का पता चलता है। कंप्यूटर की मेमोरी में में अलग अलग प्रकार के डेटा स्थित होते हैं, जैसे इनपुट से प्राप्त डेटा, इनपुट से प्राप्त डेटा, आउटपुट से प्राप्त डेटा और इंटरमीडिएट डेटा इंटरमीडिएट डेटा और भी अलग अलग प्रकार के डेटा हैं। मान लेते हैं अभी तीन प्रकार के डेटा को। इन सभी प्रकार के डेटाओं का अलग अलग क्या होता है, एड्रेस होता है। अलग अलग प्रकार अलग अलग एड्रेस होता है। अलग अलग एड्रेस होने की वजह से सीपीयू इन सभी प्रकार के डेटाओं को पहचान सकता है। इसलिए कंप्यूटर की मेमोरी में सभी प्रकार के डेटाओं का अलग अलग एड्रेस होता है, जिससे सीपीयू को उन्हें पहचानने में सरलता होती है। एल्गोरिद्म एल्गोरिद्म कंप्यूटर को दिए जाने वाले अनुदेशों का वह क्रम जिसके द्वारा किसी कार्य को पूरा किया जाता है, एल्गोरिद्म कहलाता है। एल्गोरिद्म कहने का मतलब है एक कार्य के बाद दूसरा कार्य स्टार्ट, दूसरे कार्य के बाद तीसरा कार्य स्टार्ट और तीसरे कार्य के बाद चौथा कार्य स्टार्ट हो जाता है, अर्थात ये क्रम बना रहता है। जैसे कंप्यूटर को मान लेते हैं चार प्रकार के कार्य मिले हैं, इन कार्यों को किस क्रम में करना है ये सीपीयू निर्धारित करता है। अर्थात सीपीयू इन सभी कार्यों में से निर्धारित करता है कि किस कार्य को पहले क्रम में करना है, उसके बाद सेकंड क्रम में किसको करना है और थर्ड क्रम में किसको करना है। इस प्रकार के के जो एक क्रम चलता है इसे ही एल्गोरिथम कहा जाता है। अलाइनमेंट, अलाइनमेंट क्या होता है? सजाना। डेटा में पैराग्राफ को व्यवस्थित करने की प्रक्रिया अलाइनमेंट कहलाती है। कोई भी डेटा है उसे पैराग्राफ, डेटा में पैराग्राफ को व्यवस्थित करना, पैराग्राफ में व्यवस्थित करना अलाइनमेंट कहलाता है, अर्थात सजाना अलाइनमेंट कहलाता है। अल्फा न्यूमेरिक, अल्फा न्यूमेरिक कहने से ही स्पष्ट है, अल्फा और नंबर्स, अल्फा न्यूमेरिक, अल्फा अल्फ़ाबेट और नंबर्स से मिलकर बना है अल्फा न्यूमेरिक। अल्फ़ाबेट्स में जितने लेटर होते हैं ए से जेड तक के अल्फा न्यूमेरिक में आते हैं, और नंबर्स में जितने लेटर होते हैं जीरो से नाइन तक तक के ये नंबर्स में आते हैं। इन दोनों को मिलाकर अल्फा न्यूमेरिक डाटा कहते हैं।
एनालॉग एनालॉग डाटा क्या है? एनालॉग डाटा भौतिक राशि अर्थात फिजिकल यूनिट्स जो लगातार तरंगी रूप में परिवर्तित होती है, जैसे प्रत्यावर्ती वैद्युत धारा एसी करंट और दिष्ट धारा डीसी करंट, ये इस प्रकार के डाटाओं को एनालॉग डाटा कहा जाता है। अर्थात फिजिकली जो डाटा होते हैं वे एनालॉग डाटा कहलाते हैं। और एनालॉग कंप्यूटर क्या है? एनालॉग कंप्यूटर में एनालॉग डाटा को एनालॉग डाटा को डिजिटल डाटा में डिजिटल डाटा में चेंज किया जाता है। अर्थात एक भौतिक राशि को अंकी रूप में अंकी रूप में प्रदर्शित किया जाता है। जैसे एक एसी करंट हो गया, डीसी करंट हो गया, जैसे कि पाँच वोल्ट, दस वोल्ट, पाँच वाट, दस एम्पियर, ये एक क्या है? एनालॉग डाटा है। अर्थात एनालॉग कंप्यूटर में एनालॉग डाटा को डिजिटल डाटा में परिवर्तित किया जाता है। ये एक डिजिटल डाटा है, ये एक डिजिटल डाटा है, ये एनालॉग डिजिटल डाटा है, समझ गए। अर्थात एनालॉग कंप्यूटर में एनालॉग डाटा जो फिजिकल डाटा होते हैं, तरंगी रूप में डाटा होते हैं, उसे एक अंकीय अंक अंकीय रूप प्रदान किया जाता है एनालॉग कंप्यूटर में। एनिमेशन एनिमेशन अपनी कल्पना द्वारा बनाए गए चित्रों को स्थिर करके सजीवता का प्रदर्शन करना तथा गतिशीलता का आभास कराना एनिमेशन कहलाता है। ये एक चित्र है, इसमें इसमें अपनी कल्पना का प्रयोग कर सजीवता अर्थात गतिशीलता, उस चित्र में गतिशीलता देना, उस चित्र को गत, वीडियो की तरह गतिशीलता देने का आभास कराना एनिमेशन कहलाता है। अगर आप व्हाट्सएप वगैरह यूज करते हैं तो एनिमेशन के बारे में पता होगा आपको। एंटीवायरस एंटीवायरस वायरस से ही तैयार एक निष्क्रिय क्रिय रूप होता है। जिस वायरस का हम एंटीवायरस बना रहे हैं उस वायरस के निष्क्रिय रूप को ही हम एंटीवायरस कहते हैं और इसे उस कंप्यूटर में इंस्टॉल कर दिया जाता है। जिस कंप्यूटर में वायरस है या वायरस होने की संभावना है या वायरस से सुरक्षा के लिए किसी कंप्यूटर में एंटीवायरस को इंस्टॉल कर दिया जाता है।
एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर किसी विशेष कार्य के लिए बनाए गए एक या अधिक प्रोग्रामों का समूह एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहलाता है। जैसे किसी विशेष कार्य के लिए बनाए गए एक या एक से अधिक प्रोग्रामों का समूह एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहलाता है, अर्थात सॉफ्टवेयर कहलाता है। एक या एक से अधिक प्रोग्रामों का समूह सॉफ्टवेयर कहलाता है। और प्रोग्राम क्या कहलाता है? प्रोग्राम निर्देशों का समूह, अर्थात इंस्ट्रक्शन का समूह जो होता है वो प्रोग्राम कहलाता है। और जो निर्देश निर्देश अर्थात इंफॉर्मेशन क्या होता है? अनेक प्रकार के डाटा का समूह होता है वो निर्देश कहलाता है। अर्थात डाटा से मिलकर निर्देश बना, अर्थात इंफॉर्मेशन बना। इन इंफॉर्मेशनों का समूह प्रोग्राम बना और इन प्रोग्रामों का समूह एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर या सॉफ्टवेयर बना। ठीक है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आर्टिफिशियल कहने का मतलब है जो मनुष्य द्वारा बनाया गया हो, जो प्राकृतिक ना हो, जो जिसे मनुष्य द्वारा बनाया गया हो। और इंटेलिजेंस कहने के मतलब है बुद्धिमत्ता, अर्थात मनुष्य द्वारा बनाया गया ऐसा डिवाइस जिसमें बुद्धि बुद्धिमत्ता हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहला कहलाता है। मानवीय गुणों के अनुरूप सोचने, समझने एवं तर्क करने की क्षमता के विकास को कंप्यूटर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहते हैं। अर्थात मनुष्य द्वारा बनाए गए बनाया गया ऐसा डिवाइस या हम ऐसा सॉफ्टवेयर कह सकते हैं जिसमें मनुष्य की तरह सोचने समझने की तर्क, सोचने समझने तर्क करने की क्षमता का विकास हो गया हो, वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहलाता है। A S C I I इसका फुल फॉर्म है American standard code for information interchange. यह एक वास्तव में कोड है, एक प्रचलित कोड है जिसके द्वारा अक्षरों तथा संख्याओं को एट बिट के रूप में प्रदर्शित किया जाता है। किसी भी एट बिट एट बिट की सहायता से एक लेटर अर्थात एक साइन का निर्माण होता है। जैसे ए ए जो बना है, एक लेटर है ए, ये कंप्यूटर की भाषा में कहें तो एट बिट से मिलकर बना होता है एक साइन अर्थात एक चिन्ह। बी की बात करें, बी भी एट बिट से निर्माण होता है। अर्थात किसी भी प्रकार के चिन्ह या साइन चिन्ह को बनने में कंप्यूटर को एक चिन्ह को बनने में कंप्यूटर अर्थात बाइनरी कोड में एट बिट की आवश्यकता होती है। एट बिट एट बिट्स की आवश्यकता होती है। इसे American standard code for information interchange के रूप में परिभाषित किया गया है। किसी भी कंप्यूटर में एक करेक्टर बनने के लिए एट बिट की आवश्यकता होती है। एट बिट, एक बिट, एक बिट में, एक बिट में ज़ीरो या वन को शामिल किया जाता है, अर्थात दो लेटर होते हैं, दो लेटर होते हैं, ज़ीरो या वन या वन या ज़ीरो दोनों। एक बाइट में, एक बाइट में एट बिट होता है। असेंबलर कंप्यूटर में प्रयुक्त वह प्रोग्राम जो असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में परिवर्तित करता है, असेंबलर कहलाता है। क्या कहलाता है? असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में। ये एक असेंबली भाषा है, बली भाषा इसे मशीनी भाषा में, मशीनी भाषा में चेंज करने वाले, चेंज करने वाला असेंबलर कहलाता है। मशीनी असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में चेंज करने वाला क्या कहलाता है? असेंबलर कहलाता है। नाम से ही स्पष्ट है, असेंबली भाषा को चेंज करने वाला असेंबलर। असेंबली लैंग्वेज अभी हमने बात किया, एक प्रकार का कंप्यूटर भाषा है जिसमें अक्षरों तथा अंकों को किसके रूप में लिखा जाता है? छोटे-छोटे कोड के रूप में लिखा जाता है असेंबली लैंग्वेज में। अक्षरों और अंकों को, अक्षर कहने का मतलब है ए से जेड, या तो ये इंग्लिश अल्फ़ाबेट हो सकते हैं या तो ये हिंदी अल्फ़ाबेट या अन्य लैंग्वेज में अन्य अल्फ़ाबेट के हो सकते हैं। अर्थात अक्षरों और अंकों को जीरो या नाइन को, जीरो से नाइन को छोटे-छोटे कोडों के रूप में लिखना असेंबली लैंग्वेज कहलाता है। Synchronous data sending, synchronous data sending क्या क्या है? डेटा भेजने की वह पद्धति जिसमें डेटा को अनियमित अंतराल में अपनी सुविधा अनुसार भेजा जा सकता है। जैसे एक डेटा है या कोई इंफॉर्मेशन है, एक कोई डेटा है या कोई इंफॉर्मेशन है जिसे अपनी सुविधा अनुसार अनियमित रूप से, अनियमित रूप से मतलब कुछ डाटा को मैंने भेजा अभी और कुछ डाटा को मैंने कल भेज दिया, तो ये अनियमित हो गया। इस प्रकार की सुविधा को सिंक्रोनस डाटा सेंडिंग कहलाता है। इस प्रकार के डाटा को अनियमित रूप से भेजना सिंक्रोनस डाटा सेंडिंग कहलाता है। ऑथेंटिकेशन, ऑथेंटिकेशन मतलब किसी यूजर की पहचान करना, वह पद्धति जिसके द्वारा कंप्यूटर के उपयोगकर्ता की वैधता की पहचान करता है, अर्थात यूजर की, यूजर की पहचान करता है कंप्यूटर सिस्टम, उसे ही ऑथेंटिकेशन कह, कह, कहते हैं। ऑटोकैड क्या है? एक प्रकार का सॉफ्टवेयर जो रेखा चित्र तथा ग्राफ स्वतः तैयार करता है। रेखा चित्र और ग्राफ को स्वतः अर्थात ऑटोमेटिक तैयार करने वाला ऑटोकैड कहलाता है। रेखा चित्र मतलब इस प्रकार की संरचना, ग्राफ इस प्रकार की संरचना, इसे ऑटोमेटिक तैयार करना, तैयार करने वाला सॉफ्टवेयर ऑटोकैड कहलाता है। ऑक्सिलरी मेमोरी, ऑक्सिलरी मेमोरी क्या है? इस मेमोरी को द्वितीयक मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी भी कहा जाता है। सेकेंडरी मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी कहा जाता है। यह प्राथमिक मेमोरी प्राइमरी मेमोरी से बड़ी क्षमता बड़ी होती है, क्षमता वाली और, और इसकी क्षमता भी बड़ी होती है तथा उसकी सहायक होती है। और प्राइमरी मेमोरी की क्या होती है? सहायक होती है। अगर हम बात करें primary memory, primary memory RAM, primary memory के अंतर्गत RAM, random access memory, ROM, read only memory, और इसके ही अंतर्गत प्राइमरी मेमोरी के ही अंतर्गत ये रजिस्टर आता है और कैश मेमोरी भी आता है, ठीक है। और ये सभी मेमोरी प्राइमरी मेमोरी अस्थायी होती है, अस्थायी होती है, अर्थात इसमें रखे गए डाटा कुछ समय अंतराल में डिलीट हो जाती है। और ये बहुत तीव्र गति से कार्य करती है और इसमें स्टोरेज क्षमता थोड़ा कम होता है। जबकि सेकेंडरी मेमोरी की बात करें, सेकेंडरी मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी में C D, D V D, hard disk, hard disk, hard disk drive, इस प्रकार की मेमोरी आती है जिसकी स्टोरेज क्षमता बहुत अधिक होती है और इसमें रखी गई डाटा स्थायी होती है, अर्थात हमेशा के लिए रखा जा सकता है इसमें रखी गई डाटाओं को, और स्टोरेज क्षमता अधिक होती है। इसे यह है सेकेंडरी मेमोरी, और सेकेंडरी मेमोरी को ही ऑक्सिलरी मेमोरी कहा जाता है। और एक बात है, सेकेंडरी मेमोरी जो प्राइमरी मेमोरी होता है उसके सहायक मेमोरी होता है, अर्थात ऑक्सिलरी मेमोरी प्राइमरी मेमोरी का सहायक होता है। प्राइमरी मेमोरी कहाँ स्थित होता है? प्राइमरी मेमोरी सीपीयू में स्थित होता है और सेकेंडरी मेमोरी अर्थात ऑक्सिलरी मेमोरी सीपीयू के बाहर स्थित होता है।